कोबा ने इंसानों के खिलाफ जिस जंग की शुरुआत की थी, वो अभी खत्म नहीं हुई थी और अब एप्स को हमेशा ही जंग के लिए तैयार रहना पड़ता है, जो उनका लीडर सीजर पहले नहीं करना चाहता था। So welcome back to my channel guys. तो हाजिर हो चुका हूं आपके सामने एप्स और इंसानों की इस लड़ाई के एक और पार्ट के साथ, जिसका नाम है war of the planets of the apes. Movie काफी इंटरेस्टिंग है, तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि यूएस मिलिट्री की पूरी टीम रेड बुल के जंगल में सीजर और सारे एप्स को ढूंढ रही होती है। उसके साथ ही कुछ एप्स भी थे जो कोबा के वफादार थे। उनमें से एक था रेड। वो मानते थे कि इंसान हमें छोड़ देंगे अगर हम उनका साथ देंगे, और सीजर ने कोबा को मारा था, इसलिए वो इंसानों से मिलकर सीजर को खत्म करना चाहते थे। जंगल में जाकर कर्नल के सिपाही एप्स पर हमला कर देते हैं, जिसमें बहुत सारे बंदर मारे जाते हैं। लेकिन फिर सीजर अपनी पूरी टीम लेकर आर्मी पर अटैक कर देता है, जहां बहुत सारे सिपाही मारे जाते हैं, लेकिन उनमें से चार सिपाही और रेड बच जाते हैं, जिसे वो बंदी बना लेते हैं। फिर जब सीजर रेड को अपने सामने देखता है, वो पहचान जाता है कि वो कोबा का वफादार साथी है और उसकी मौत का बदला लेने के लिए इंसानों का साथ दे रहा है। लेकिन रेड कहता है कि वो सीजर से डरकर इंसानों से नहीं मिला, बल्कि वो जानता है कि उसका कर्नल बंदरों से ज्यादा ताकतवर है और वो सबको मार देगा। जिस पर सीजर विंटर नाम के एक एप से उसे वहां से ले जाने को कहता है और उन चारों सिपाहियों को घोड़ों पर बांधकर वहां से भेज देता है, ताकि वो कर्नल को बता सके कि वो कोई वॉर नहीं चाहता। फिर विंटर वहां जख्मी हालत में आता है और बताता है कि रेड वहां से भाग गया है। फिर हम देखते हैं कि वहां सीजर का बेटा ब्लू आईज और उसका दोस्त रॉकेट कहीं से वापस आते हैं। एक्चुअल में सीजर ने उन्हें बंदरों के लिए एक दूसरी सुरक्षित जगह देखने भेजा था। फिर ब्लू आईज सबको बताता है कि उसने जंगल की दूसरी तरफ एक सुरक्षित जगह ढूंढ ली है, जिस पर विंटर उनसे कहता है कि हमें अभी यहाँ से निकल जाना चाहिए। लेकिन सीजर उन्हें रोकते हुए कहता है कि रास्ता बहुत लंबा होने वाला है, हम कुछ टाइम लेकर पूरी तैयारी के साथ यहाँ से निकलेंगे। लेकिन उसी रात कर्नल अपनी टीम के साथ वहां आ जाता है और सीजर के बेटे और पत्नी को मार देता है, जिसे देख सीजर के ऊपर गम का पहाड़ टूट पड़ता है और जब तक वो कर्नल को पकड़ता है वो वहां से भाग जाता है। फिर लूका सीजर को आकर बताता है कि विंटर यहाँ से भाग गया है, क्योंकि एक्चुअल में विंटर ने ही डरकर अपनी जान के बदले कर्नल को वहन का पता दिया था। फिर अगले दिन सीजर सभी एप से उस जगह जाने को कहता है जिसके बारे में ब्लू आईज ने बताया था और खुद अपने परिवार का बदला लेने के लिए शहर निकल जाता है। लेकिन रास्ते में लूका मॉरिस और रॉकेट भी सीजर के साथ जाने के लिए आ जाते हैं। चलते चलते वो एक मिलिट्री बेस पर पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें एक सिपाही मिलता है जिसे सीजर शूट करके मार देता है। और फिर उन्हें वहां से लड़की भी मिल जाती है जिसका नाम था नोवा। वो चल नहीं सकती थी, इसलिए मॉरिस को उस पर दया आ जाती है और वो सीजर की परमिशन लेकर उसे अपने साथ ले लेता है। फिर कुछ देर और जाने पर सीजर को कर्नल का कैंप मिल जाता है और अंदर पहुंचने पर उन्हें विंटर भी वहां मिलता है। वो सबसे सब इंफॉर्मेशन निकलवा लेते हैं, जिस पर विंटर बताता है कि कल सुबह सारे सोल्जर्स बॉर्डर पर जाएंगे। इतने में ही टेंट के बाहर दो सिपाहियों को देख विंटर मदद के लिए चिल्लाता है, लेकिन वो तीनों उसका मुंह बंद कर देते हैं और सांस न आने की वजह से उसकी वही मौत हो जाती है। फिर अगली सुबह मॉरिस सीजर को उठाती है और बताती है कि सोल्जर्स बॉर्डर की तरफ जा रहे हैं। वो सब उनके पीछे निकल पड़ते हैं, जहां सोल्जर्स एक जगह गोलियां चला रहे होते हैं। सोल्जर्स के जाने के बाद जब वो उस जगह जाकर देखते हैं कि तीन लोग बर्फ में दबे हुए हैं, जब वो उसे हटाकर देखते हैं तो तीनों को गोलियां लगी हुई थी, मगर उनमें से एक अभी भी जिंदा था। वो उन्हें कुछ बताने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इससे पहले वो कुछ बताता वो वही मर जाता है। फिर वो तीनों एक पोल पर चढ़कर कर्नल का कैंप ढूंढ रहे होते हैं, जहां वो देखते हैं कि कोई अपना मुंह छुपाए आता है और उनका घोड़ा लेकर वहां से भाग जाता है। उनका पीछा करने पर उन्हें पता लगता है कि वो भी एक बंदर है। वो अपना नाम बैड एप बताता है और उन्हें ये भी बताता है कि वो कर्नल के बेस का पता भी जानता है। फिर वो उन तीनों को कर्नल के बेस तक लेकर जाता है, लेकिन वहां उन्हें एक सोल्जर देख लेता है और सीजर को बचाने के लिए लूका अपनी जान दे देता है। फिर सीजर अकेला ही गुस्से में आगे जाता है, जहां वो देखता है कि लकड़ी के खंभों पर बंदरों को बांध रखा है। फिर उनमें से एक एप से सीजर पूछता है, यहाँ क्या हुआ है? जिस पर वो एप बताता है कि जब हम पहाड़ों के पीछे वाली जगह पर जा रहे थे तब कर्नल के आदमियों ने सबको घेर कर बंदी बना लिया था और अब वो हम सबसे दीवार बनाने का काम करवा रहा है। और इतना बताकर वो मर जाता है। फिर सीजर कर्नल के बेस में जाता है, जहां सोल्जर्स उसे पकड़ लेते हैं और बांध कर ले जाते हैं और उसे भी उसी पिंजरे में डाल देते हैं जहां बाकी एप्स को रखा था। वहां से उसे ब्लू आइज की वाइफ बताती है कि इन लोगों ने उन्हें अब तक कुछ खाने को ही नहीं दिया है और अपने लोगों की ऐसी हालत देखकर सीजर को बहुत बुरा लगता है। फिर अगली सुबह जब काम करते समय गलती हो जाने पर एक एप को सीजर के सामने पीटा जाता है तो सीजर काम करना छोड़ देता है और उसे देख सारे एप्स भी काम करना छोड़ देते हैं। ये सब देख कर्नल हैरान था। वो सीजर से वापस उन लोगों से काम करवाने को कहता है, तो इस पर सीजर कहता है कि अब वो तभी काम करेगा जब उन्हें खाना और पानी मिलेगा। तो कर्नल इस बात से गुस्से में आ जाता है और सीजर को मारने वाला होता है, जिसे देख बाकी बंदर अपने लीडर को बचाने के लिए काम करने लगते हैं। सारे एप्स को काम करता देख कर्नल सीजर को छोड़ देता है, लेकिन उसके गुस्ताखी के लिए उसे कोड़े लगवाता है और सबके सामने उसे लकड़ी के क्रॉस पर बांध देता है ताकि कोई और एप ऐसी हरकत ना कर पाए। पर कर्नल सीजर के कहने पर सभी एप्स को खाना और पानी दे देता है। फिर सीजर को कर्नल के पास ले जाया जाता है, जहां सीजर उससे कहता है कि उसे पता है कि वो एप से दीवार क्यों बनवा रहा है, क्योंकि उस पर जल्द ही हमला होने वाला था और उस पर यह हमला उसके ही लोग करवा रहे हैं, क्योंकि उन्हें कर्नल के काम करने का तरीका नहीं पसंद था। तो कर्नल कहता है कि हाँ, ये सच है, उसके बाकी के ऑफिसर्स को उसके काम करने का तरीका नहीं पसंद है, क्योंकि उसने उस वायरस से इन्फेक्ट हुए लोगों को मरवा दिया था ताकि बीमारी और ना फैले। यहाँ तक कि उसने अपने बेटे तक को भी मरवा दिया था और इसके लिए उसे अफसोस है। कर्नल की बात सुन सीजर को बहुत गुस्सा आता है और वो कर्नल पर हमला कर देता है, जिसके बाद सीजर को वापस उसी जगह बांध दिया जाता है। दूसरी तरफ बैड एप मॉरिस से कहता है कि उसे एक टनल पता है जो सीधे एप्स के पिंजरे में खुलता है। बैड एप की बात सुनकर वो सभी टनल से रास्ते बनाने लगते हैं और इधर कर्नल सीजर को सबसे अलग दूसरे पिंजरे में बांध देता है और उसे खाना नहीं देता। सीजर की ऐसी हालत देख नोवा सीधे टनल के रास्ते से सीजर के पास पहुंच जाती है और उसे खाना देती है, लेकिन तभी वहां सोल्जर्स को शक हो जाता है कि वहां कोई आया है और नोवा को बचाने के लिए रॉकेट कैंप के अंदर आ जाता है और सोल्जर्स द्वारा पकड़े जाने से पहले वो सीजर को टनल का रास्ता बता देता है। फिर अगले दिन कर्नल को सीजर की पिंजरे से नोवा की डॉल मिलती है, जिसे वो अपने पास रख लेता है। फिर दूसरी तरफ पूरा दिन काम करने के बाद रॉकेट और सीजर बैड एप की हेल्प से बिना किसी को पता चले सारे एप्स को टनल के रास्ते वहां से निकाल देता है और खुद वहीं रुक जाता है, क्योंकि उसे कर्नल को खत्म करना था। और जब वो कर्नल के रूम में जाता है तो देखता है कि कर्नल नोवा की डोल की वजह से वायरस से इन्फेक्ट होकर मर रहा है और फिर वो सीजर से गन लेकर खुद को मार लेता है। और तब तक यूएस मिलिट्री कर्नल के कैंप पर हमला कर देती है और जंग शुरू हो जाती है। फिर वहां फायरिंग कर रहा एक सिपाही देखता है कि सारे एप्स भाग रहे हैं, इसलिए वो उन पर फायरिंग करना शुरू कर देता है। उनके साथ रेड भी वहां खड़ा था। उसे ये देखकर बुरा लग रहा था क्योंकि उसकी दुश्मनी सीजर से थी, बाकी एप से नहीं थी। वो समझ चुका था कि इंसान किसी भी एप को नहीं छोड़ेंगे। फिर दूसरी तरफ सीजर भाग कर आ रहा था ताकि वो बॉम्ब से सबको उड़ा सके, लेकिन तभी पीछे से एक सैनिक आकर उसके पैर पर गोली मार देता है, जिससे वो वहीं गिर जाता है। और ये सब देख रेड उस सिपाही पर गोली चला देता है, जिससे वो मर जाता है। फिर बाकी सोल्जर्स रेड को भी मार देते हैं और यहाँ सीजर को तब तक संभलने का मौका मिल जाता है और इससे पहले सोल्जर्स उसे गोली मारते वो सबको बम से उड़ा देता है। इतने बड़े धमाके से पूरा कैंप ब्लास्ट हो जाता है और सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं। सारे एप्स पेड़ पर चढ़ जाते हैं और वो बच जाते हैं। फिर वो सब उस जगह जाते हैं जो ब्लू आईज ने उन्हें बताई थी, लेकिन वहां पहुंचकर गोली लगने की वजह से सीजर की मौत हो जाती है और वो मरने से पहले मॉरिस से कहता है, अब तुम हो एप्स के लीडर, सबका ख्याल रखना। और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है।